सब्सक्राइब करें ग्यान ग्यान टेक्नलोजीशनल को और साथ में बेल आइकन को डबाईए ताकि अगला जो वीडियो है वो सबसे पहले आप नमस्कार दोस्तों मेरे नहीं के शबर आज में आपको डिखाऊंगा कि वाटसब का वो सिक्रेटिफिशास जिसको आप को जरूर जानना साहिए तो बनादे ग्यान ग्यान टेक्नलोजीशनल के साथ और आज मैं आपको इसके स्टेफ बाई स्टेफ करकर दिखाऊंगा तो सबसे पहले आप अपने वाटसब पर आए तो वाटसब पर आने के बाद आपको सेटिंग पर आना है वापको इविकरिशन यह तिन अप्सन मिलेगा आपको अपना प्राइवेश्य में जाके जाना है और जाके यह लास्ट सीन जो है न उसके एवरीवन नहीं माई कंटक्त रखना है प्रोफाइल फोटो जो है वह आप माई कंटक्त में रखिए और उसका आपका जो एवाउट है वह आप जाएंगे तो आपको देखाँ सो सीकुटी निटिफिकेशन इसको आप टानन कर लिए और इसके पर लिए झाल लिडिए और यहाप पर लिचेजए एक बाद प्रेद शेकुर्टी एनेबल टुस्ते फिर जो रिकुर्ट एपी इन होएं डेजिस्टारिंग यूर फोन नमबर उच्छ वाच्छब एगें अगर आप वाच्छब का अनिस्टेल पर आपको फिर चैनल करके उसी नमबर पर अच्छब सलाना है तो यह पीन आपका आपको सा और यह होगा तो शलिस है इसको अनियम्र के शेक्रते दिखाते हैं है मिनाबल पर क्लिक किजिए और आप कोई भी सिक्स दिसीत का नमबर से ट कर रहा हो इसके बात फिर से वही नमबर जोट नमबर अपने डाल कि उसको फिर से डाल करना है कि दूबर नंबर डाइल करने के बाद आपको यहां से तुस्ते फिर्फ एड़न इमेल देश तू यूर एकांट फूल भी इस तो रिचेट यूर पिन इफ फॉर्गट इट एंड शेफगर यूर एकांट आपको यहां पर अपना जीमेल देश होगा कोई भी इमेल देश हो आप डालना है अगर आपको जीमेल देश नहीं है तो मैं निसे लिंक दे दूंगा उसको देखकर आप अपना जीमेल लेकां खोल सकते हैं तुसलिए मैं अपना यहां इमेल देश देखर कंटिनू कोटा हूँ अपना इमेल देश दलने के पड़ आपको यहां पर सिंपले नेक्स्पी क्लिक करना है और आपको फिर से ओई को यहां आपको दलना है यहां है इस तरह से होगा तुस्टे फिरिफिकेशन इस एनेवल आपको डान पर क्लिक करना है तो आपका जो तुस्टे फिरिफिकेशन था वहां हो गया यह आपको जब तो बैस्त आपको मोबाइल में इंस्टल करना साओंगे तो आपको पास्तो अधिस्त प्रीविए वाध्शाप गएगा लेकिन यह तुस्त प्रलिगर्पिशन इपको वो हाट्सप मंगेगा ताकर कोई दूसरा का मगाम कि अब मॉबाइल नमबर से हिसको मिल जाए तो आपको वाच्छाब का मिश्यूज ना कर पर तो थैंक यू फू फू अगर यह वीडियो अच्छा लगए तो आप इसे लाइक किजिए कुमेंट किजिए सेयर किजिए और कुछ भी दिक्कत हो तो आप मुझे कुमेंट करके बताईए